बहुत सारे मूर्खों को, मेरे जैसे मूर्खों को अब तक पानी पीना ही नहीं आया है। पानी पीने में पंद्रह ऐसी गलतियां करते हैं। सबसे पहले मैं आपको गलतियां बताता हूं कि आप पानी पीते हुए क्या-क्या गलतियां करते हैं। कुछ लोग ऐसे पानी पीते हैं, सबसे बड़ी गलती है। और कुछ लोग ऐसे लेट के पानी पीते हैं। चल के पानी पीना एक बहुत बड़ी मूर्खता है। बहुत सारे लोग, हाय कितनी गर्मी है, कितनी गर्मी है, मुझे तो चिल्ड वाटर चाहिए। अगर आप ठंडा पानी पीते हैं तो इस चीज को आपका शरीर एब्जॉर्ब ही नहीं करेगा और आपका पानी पिया वेस्ट चला जाएगा। कुछ लोग बोतल मुंह के लगा के छोड़ते ही नहीं है, ये भी बहुत गंदी विधि है। बहुत लोग एक्सरसाइज करके खूब सारा पानी पीते हैं, ये भी बड़ी मूर्खता है। बहुत सारे लोग गलत बर्तन का प्रयोग करते हैं, इसमें पानी पीते हैं। प्लास्टिक इस दुनिया का सबसे गंदा बर्तन है। बहुत सारे लोग जॉब करते हैं, वो उनको किसी ने बता दिया कि आपको खूब पानी पीना चाहिए, वो हर पांच मिनट बाद बोतल का ढक्कन खोलते हैं, पानी पीते हैं। पता ही नहीं है भी कब पानी पीना है, कितने अंतराल के बाद पीना है, इसके पीछे की साइंस क्या है, डिटेल मैं आपको आगे बताऊंगा। बहुत सारे लोग हैं पेशाब करके आते हैं, पेशाब करके आते ही फिर पानी पीने लगते हैं। अगर आप पेशाब करके एकदम खूब सारा पानी पीते हैं तो ये आपकी किडनी पर डैमेज करता है, क्योंकि बार-बार पानी पीना भी गलत है, क्योंकि मिनिमम एक घंटे का अंतराल आपके होना चाहिए। बहुत सारे लोग कहें खाना खाते हुए तो पानी नहीं पीना चाहिए, लेकिन फ्रूट खाते हुए हम पानी पी सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं, फ्रूट खाते हैं ऊपर से पानी पी लेते हैं, यह भी एक गलत तरीका है। खड़े होकर पानी पीते हैं, सबसे बड़ी गलती तो ये है। और कुछ लोग एक ही सांस में गट गट करके काफी सारा पानी पीते हैं, ये भी एक बहुत बड़ी मूर्खता है। और पथरी बनने का एक बहुत बड़ा कारण है हमारी लेडीज में। हमारी लेडीज बाहर जाके काम करती हैं, वो सोचती हैं कि मैं ज़्यादा पानी पीऊंगी तो बार बार वॉशरूम जाना पड़ेगा, इस कारण उनके शरीर में पानी की कमी हो जाती है। मैं पर्सनल तौर पे भी इस चीज़ को झेल चुका हूँ। आपको कैसे मालूम पड़े कि आपके शरीर को कितने पानी की जरूरत है, तो आप इससे बड़ी आसानी से जान सकते हैं। सबसे पहले आपको वॉशरूम में जाना है। जब भी आप पेशाब करते हैं तो आप अपने पेशाब का कलर देखें। अगर आपके पेशाब का रंग ज़्यादा पीला है तो आपको पानी की सख्त ज़रूरत है। अगर आपका पेशाब का रंग साफ है, पानी जैसा है, तो आप बिल्कुल सही पानी पी रहे हो। एक सिंपल सी साइंस है इसके पीछे। पानी पीने का सही तरीका क्या है, कब पानी पीना चाहिए, कितना पानी पीना चाहिए और कैसे पानी पीना चाहिए। कैसे की मैं बात करूं, प्लास्टिक का बिल्कुल प्रयोग ना करें। दोस्तों, इस दुनिया का सबसे अच्छा बर्तन है तांबा, तो तांबे का आप प्रयोग कीजिए। जब भी आप खाना खाते हैं उसमें भी प्रयोग कर सकते हैं, पानी में भी प्रयोग करें। दोस्तों, आप इस तरीके का पानी का एक बड़ी बोतल ले लें, चाहे जग ले लें, इसको रात को आप पानी का भर दें। आठ घंटे इसमें पानी स्टोर रहना चाहिए। इसके टेस्ट का भी आपको अंतर हो जाएगा। जब आप इसका पानी सुबह पिएंगे आपको कब्ज की समस्या कोई नहीं होगी। इक्कीस दिन का फॉर्मूला मैं आपको देना चाहता हूं। इक्कीस दिन का फॉर्मूला क्या है? साइंस कहती है कि आप इक्कीस दिन तक किसी काम को करते हैं तो आपको उस चीज़ की आदत पड़ जाती है। अगर आपको जो मैं चीज़ें बताऊंगा इस चीज़ की आदत पड़ गई तो आप ज़िंदगी भर कम से कम पचास रोग आपको पेट के, किडनी के, लीवर के, हार्ट के नहीं होंगे। तो आपको करना है क्या है, रात को पानी रखना है और सुबह इस पानी का सेवन करना है। ऑफिस में जाते हैं या कहीं पे जाते हैं तो आप तांबे की बोतल ले लें, तांबे की बोतल में ही पानी पिएं। बहुत सारे लोग चिल्ड पानी पीना पसंद करते हैं। मेरी मानिए आप 21 दिन तक नॉर्मल पानी पिए, हो सके तो गुनगुना पानी पिए और मटके का पानी पिए तो उसका कोई जवाब ही नहीं है। आप 21 दिन के रूल में याद रखें कि आपको हमेशा बैठ के पानी पीना है और आपको तांबे के बर्तन का प्रयोग करना है और हमेशा 3 से 4 सांस में आपको एक घूंट पानी की पीनी है, जो कि सबसे बेस्ट तरीका है पानी पीने का। इससे आपकी जो मुख में जो लार्वा होता है वो पानी के माध्यम से आपके पेट में जाएगा और पेट में जाएगा तो उससे आपका जो डाइजेशन सिस्टम है इम्प्रूव होगा। अगर आप ऐसे पानी पीते हैं तो आपको क्या-क्या समस्याएं नहीं होंगी, मोटे-मोटे तौर पे बता रहा हूँ। जॉइंट पेन की, माइग्रेन की, आपको हार्ट की, अस्थमे की, पेट की जितनी भी समस्याएं जैसे कब्ज की समस्या है, गैस की समस्या है, अब पाचन तंत्र की जितनी भी समस्याएं हैं, एसिडिटी रहती है, मोटापे की एक बहुत बड़ी समस्या आपकी हल होगी। किडनी की सबसे ज्यादा समस्याएं आपकी इस पानी, ऐसे पानी पीने से सॉल्व हो जाएंगी। और अगर आप ऐसे पानी पिएंगे तो आपके शरीर में जो आपने खाना खाया है उसके सभी के सभी पोषक तत्व आपका शरीर ले पाएगा, वरना वो आपके वेस्ट चले जाएंगे। और अब बात आती है आपको कब कब और कितना पानी पीना चाहिए। आपको खाना खाने से 40 मिनट पहले पानी पी लेना चाहिए या 1 घंटा पहले पिए तो बेस्ट है, और खाना खाने के 1 घंटा बाद पिए वो भी बेस्ट है। तो खाना खाने का रूल ये रहा। और आपको सुबह उठ के, जैसा कि मैंने आपको बताया, ऐसे बर्तन का पानी पिए, कम से कम आप आधा लीटर पानी पिए, आधा लीटर सफिशिएंट है अगर आप महिला हैं चाहे पुरुष हैं। और बच्चों को भी सुबह स्टार्टिंग से ही आदत डाल दें कि आपको इतना पानी सुबह पीना ही पीना है। कोई भी चीज़ खाते हुए आप पानी का सेवन ना करें। अगर आपको सेवन करना भी पड़े पानी का, केवल 1 या 2 घूंट का सेवन करें, जिससे कि आपका जो गला है, वो जो सूखा हुआ है, वो गीला हो जाए, बिल्कुल ऐसे। और अब बात आती है कि हमें पूरे दिन में कितना पानी पीना चाहिए। जो पुरुष हैं वो 3 से 4 लीटर पानी डेली पिएं, जो महिलाएं हैं वो 2 से 3 लीटर पानी उनको पीना सफिशिएंट रहता है। और जो लोग एक्सरसाइज करते हैं, वजन का काम करते हैं, वो 4 से 5 लीटर तक भी पानी पी सकते हैं। मैं इतना पानी को महत्व क्यों दे रहा हूँ? हमारे ऊपर से लेके नीचे तक हर हिस्से में पानी है। लगभग लगभग 70% हमारे शरीर का पानी होता है। जब तक आप पानी सही तरीके से सही पानी नहीं पिएंगे तो आप स्वस्थ नहीं रह सकते, आपको दिक्कत रहेगी ही रहेगी। दोस्तों, आयुर्वेदा के हिसाब से इलाज से परहेज लाख गुना बेहतर होता है, तो आप इस चीज़ को 21 दिन का फॉर्मूला जरूर अपनाएं। उम्मीद है आपको एक शानदार जानकारी देखने को मिली होगी। इस वीडियो को चाहे आप लाइक ना भी करें लेकिन चलेगा, लेकिन इस वीडियो को शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, घंटी जरूर दबाएं, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए स्वास्थ्य से संबंधित वीडियो लेके आते रहेंगे। आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसी लगी है, कौन सा पॉइंट अच्छा लगा है और किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय हिंद।